Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. मैं आज आप लोगों के समक्ष सड़सठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा में जितने भी लोगों का सिलेक्शन हुआ है उन लोगों का स्वागत करता हूं। साथ ही साथ मैं आप लोगों से ये विनती करता हूं या आप लोगों को आप लोगों से मैं कहना चाहूंगा कि आप लोग लगातार मेंस की परीक्षा पर ध्यान केंद्रित कीजिए। इसके तहत जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा, जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न होगा पॉलिटी का, करेंट का, मैं देने का प्रयास करता रहा हूं और कर रहा हूं और करता रहूंगा। और ये देखिएगा कि खास करके वैसे प्रश्न को मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा जो परीक्षा में आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो। तो चलिए इसके और इसका पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड करूंगा और ये इसके लिए आपको भैया टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा, वो भी Radiant Competition Classes नाम से ही है। आप वहां जाकर के हमारा पीडीएफ, इसके पहले भी जितने वीडियो अपलोडेड हैं वो वीडियो का भी पीडीएफ आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। इसके पहले मैं ऑडिटर में जितना भी करंट अफेयर्स दिया था ऑडिटर के लिए और एओ एग्जाम के लिए, सीडीपीओ के लिए, वो सभी के सभी करेंट का वीडियो मेरा करेंट का टॉपिक आ चुका है, परीक्षा में फंस चुका है। आप लोग खुद जाकर के हमारे वीडियो देख सकते हैं और आप ये अनुमान लगा सकते हैं। मैं सड़सठवीं के लिए भी ये दावा करता हूं कि मैं जितना भी टॉपिक आपको प्रोवाइड करूंगा निश्चित रूप से यहां से प्रश्न आपका आएगा ही। आप थोड़ा सा विश्वास लेकर के जरूर इसको देखिएगा, एक से दो बार जरूर देखिएगा, नोट कर लीजिएगा, पीडीएफ आप लोग प्रिंट करवा लीजिएगा, बेहतर होगा। एक से दो बार पढ़ लीजिएगा, नहीं कुछ तो कम से कम हेल्पिंग मटेरियल तो आपको यहाँ से मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये टॉपिक, भारतीय चुनाव प्रणाली सुधार की आवश्यकता। चुनाव किसी भी लोकतंत्र के लिए एक सर्वाधिक सशक्त तत्व है तथा जब तक चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष तरीके से होते रहते हैं तब तक राष्ट्र में ईमानदार जन प्रतिनिधित्व कायम रहता है। विश्व के सबसे बड़े एवं सर्वाधिक लोकप्रिय लोकतांत्रिक शासन प्रणाली वाला देश भारत इस बात पर गर्व कर सकता है कि केंद्र एवं राज्य में यदि विगत बहत्तर वर्षों में शांतिपूर्ण तरीके से सत्ता का हस्तांतरण हुआ है तो इसका श्रेय मुख्य रूप से भारत की निष्पक्ष निर्वाचन प्रणाली को जाना चाहिए। और थोड़ा सा यदि आप इसमें बैकग्राउंड और डालना चाहते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 324 के तहत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है, जिसके तहत जो है ये सभी प्रकार के चुनाव प्रक्रिया संपादन कराने का काम इनका मुख्य काम माना जाता है। चलिए अब थोड़ा सा हम लोग इसको देख लेते हैं, भारतीय चुनाव प्रणाली की कतिपय कमजोरियां। अब इसमें हम लोगों को सिर्फ देखना है कि कमजोरियां कौन-कौन सी है और इसमें क्या-क्या सुधार की आवश्यकता होती है और कौन से समय में किस तरह की सुधार प्रणाली अपनाई गई है। चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहले इसकी कमियों को। भारत के विशाल भौगोलिक आकार तथा भारत की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक विविधताओं के संदर्भ में चुनाव प्रणाली में समय-समय पर किए गए सुधारों में यह उत्तरोत्तर सुदृढ़ हुई है, लेकिन इसमें आज भी अनेक कमजोरियां दृष्टिगोचर होती है। सामान्यतः भारत की निर्वाचन प्रणाली निम्नलिखित कमजोरियों से ग्रसित है। मैं इसको एक एक पॉइंट के माध्यम से डिटेल से आप लोगों को समझाने का प्रयास किया हूं, आप भी थोड़ा सा देख लीजिए। देखिएगा, कम मतदान प्रतिशत के साथ विधायिका में ईमानदार एवं वास्तविक प्रतिनिधित्व का अभाव। पहले पॉइंट में आप इसे जरूर डालिएगा कि कम मतदान प्रतिशत के साथ, यानी कि आप लोग देखते होंगे 40, 50, 60, 70 प्रतिशत से आगे मतदान हमारे चुनाव प्रणाली में नहीं होता है या हमारे क्षेत्र में नहीं होता है। इसमें देखिएगा कि ये बहुत बड़ी कमजोरी माना जा सकता है कि कम मतदान प्रतिशत के साथ विधायिका में ईमानदार एवं वास्तविक प्रतिनिधित्व का अभाव होता है। तो इसमें देखिएगा मतदान का औसत 55 से 65 प्रतिशत के बीच रहता है। ये भी बात आप देखे ही होंगे निश्चित रूप से। और इसका अर्थ है कि 45 से 35 प्रतिशत जनता की राष्ट्रीय राजनीति और नीतियों के निर्धारण में कोई भूमिका नहीं है। आखिर ऐसा क्यों है, ये चीज हमें पता लगाना होगा। उसके बाद दूसरी कमी क्या है भाई? दूसरी कमी है राजनीतिक दलों एवं राजनीतिज्ञों पर से उठता विश्वास। लोगों का राजनीतिक दलों और राजनीतिज्ञों पर जो है लगातार विश्वास उठता जा रहा है। भारत के राजनीतिज्ञों पर से आम आदमी का विश्वास उठ गया है। एसोसिएशन ये कह रहा है, association for democratic returns ADR तथा तथा जो है ये नेशनल इलेक्शन वॉच द्वारा सन 2014 में और उसके बाद के निर्वाचनों में विजयी सांसदों, विधायकों की संपत्तियों तथा उनके विरुद्ध न्यायालयों में लंबित आपराधिक मामलों का जो विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है उसके अनुसार 543 सांसदों में से 34 प्रतिशत यानी एक सौ चौरासी के विरुद्ध न्यायालय में आपराधिक वाद लंबित हैं। छिहत्तर संसद हत्या, हत्या का प्रयास, अपहरण एवं चोरी जैसे गंभीर अपराधों में आरोपी है। यही स्थिति विधायकों का भी है दोस्तों। तो ये इसके वजह से जो है उन लोगों का विश्वास उठता जा रहा है। तीसरा पॉइंट या तीसरा कमी यदि देखिएगा तो राजनीति का अपराधीकरण एवं अपराधियों का राजनीतिकरण। भारतीय राजनीति का विद्रुत युक्त चेहरा यह बताता है कि अपराधियों के चुनाव न लड़ने पर कोई रोक न होने के कारण हत्या, अपहरण, आगजनी, सार्वजनिक धन के दुरुपयोग, बलात्कार जैसे जघन्य अपराधों में संलिप्त लोग भी केवल इस आधार पर चुनाव लड़ने और जीतने में सफल हो जाते हैं कि मामला न्यायालय में लंबित है। न्याय प्रणाली की विडंबना यह है कि निचली अदालत से लेकर सर्वोच्च न्यायालय तक की न्यायिक प्रक्रिया में 20 से 30 वर्ष तक का समय लग जाता है, जिसके वजह से आपराधिक छवि वाले लोग भी इलेक्शन लड़ भी जाते हैं और जीत भी जाते हैं और उनका बाहुबली का जो प्रक्रिया है वो वो कंटिन्यूअस जारी रहता है।
तो उस, उसके बाद ये भी एक बहुत बड़ी खामी है। चौथा देखिए, सर्वाधिक खर्चीली चुनाव प्रणाली, यानी भारत की निर्वाचन प्रणाली को सर्वाधिक खर्चीला माना जाता है। लोकसभा का चुनाव लड़ रहे उम्मीदवारों को दो करोड़ से दस करोड़ तक का खर्चा उठाना पड़ता है। प्राय यह सारा धन काला धन होता है, इस पर टैक्स पेबल नहीं होता है दोस्तों, ये भी बात याद रखिएगा। उसके बाद पांच नंबर में देखिएगा, राजनीतिक दलों को दिए जाने वाले चंदे में अपारदर्शिता, यानी राजनीतिक दलों को दिए जाने वाला जो चंदा होता है ये अपारदर्शी होता है, इसमें सभी लोगों को जानकारी नहीं हो पाती है। एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के एक विश्लेषण के अनुसार राजनीतिक दलों को ज्ञात स्रोतों से प्राप्त होने वाले चंदे का सतासी प्रतिशत उद्योगपतियों व्यवसायियों से आता है। इसका सीधा सा निष्कर्ष है कि राजनीतिज्ञों एवं व्यवसायिक जगत के कर्ता धर्ताओं के बीच गहरी सांठगांठ है। कानूनन भारत के राजनीतिक दल विदेशी कंपनियों से चंदा नहीं ले सकते। अब एनडीए सरकार ने विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम विनियमन अधिनियम 2010 को संशोधित करके राजनीतिक दलों द्वारा विदेशी कंपनियों से चंदा लेने की वैधता प्रदान कर दी है। हमारा जो वर्तमान समय की सरकार है ये तो अब विदेशों से भी चंदा ले रहा है, ये सबसे बड़ी खामी मानी जाती है। उसके बाद छह नंबर में देखिएगा, मतदाता सूचियों में बड़े पैमाने की हेराफेरी। राज्यों में सत्तारूढ़ राजनीतिक दल की, की सह पर जि, जिला निर्वाचन अधिकारी के स्तर पर मतदाता सूचियों में बड़े पैमाने पर हेराफेरी की जाती है। विरोधी राजनीतिज्ञों के समर्थन समर्थक मतदाताओं के नाम सूची से काट दिए जाते हैं, जबकि सत्ता दल के समर्थकों के नाम एक से अधिक मतदाता सूचियों में जोड़ दिए जाते हैं। इससे क्या होता है, बोगस वोटिंग बढ़ जाता है। उसके बाद देखिएगा सात नंबर में सातवां कमी, सभी उम्मीदवारों को नकारने का मुद्दा, यानी कि समाज सेवी अन्ना हजारे और उनके समर्थक के एक स्वर में यह मांग करते रहे हैं कि मतदाताओं को यह अधिकार होना चाहिए कि वे चुनाव में खड़े एक को छोड़कर सभी को नापसंद के स्थान पर कोई भी पसंद नहीं का भी विकल्प चुन सके। परिणामतः नोटा बटन रखा जाने लगा। ये भी एक प्रकार का कमी ही माना जा सकता है। उसके बाद आठवां कमी है निर्वाचित प्रतिनिधियों को वापस बुलाने का अधिकार, राइट टू रिकॉल, यानी कि समाज सेवी अन्ना हजारे और उनके समर्थकों की यह भी मांग है कि मतदाताओं को यह भी अधिकार दे होना चाहिए कि यदि अपने निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाचित प्रतिनिधि की गतिविधि से संतुष्ट न हो तो उसकी सदस्यता समाप्त करने अथवा अर्थात उसे वापस बुला सके। प्रतिनिधियों को वापस बुलाने के सिद्धांत प्रतिपादन लोकनायक जयप्रकाश ने किया था। ये भी एक प्रकार का कमी माना जा सकता है। नौवां कमी के बारे में यदि बात करें तो गैर गंभीर सांसदों विधायकों की बढ़ती संख्या, यानी कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी भारी उतनी उसकी भागीदारी के सिद्धांत पर लोकसभा एवं विधानसभा में ऐसे सदस्यों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है जो विधायी कार्यों, आर्थिक, सामाजिक नीति और कार्यक्रमों के प्रति गंभीर नहीं है। इस कटु वास्तविकता का अनुमान सदनों की कार्यवाही के दौरान सदस्यों की लगातार घटती संख्या से लगाया जा सकता है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के प्रति अविश्वास, 2014 में लोकसभा के निर्वाचन, 2017 में उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचन में भारतीय जनता पार्टी के हाथों बुरी तरह से पराजित कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी एवं अन्य क्षेत्रीय दलों अपनी पराजय का ठीकरा ईवीएम पर मरते रहे तथा इसके स्थान पर मतपत्रों के द्वारा मतदान कराए जाने की मांग करते रहे। इनका आरोप है कि इन मशीनों का हैक किया जा सकता है। कोई भी मतदाता किसी प्रत्याशी के पक्ष में बटन क्यों न दबाए, मत मतदान जो है क्यों न दबाए, मत बीजेपी के पक्ष में ही जाता है। यह तथ्य निराधार साबित हुआ है। तो ये भी क्या है कि एक प्रकार का जो है अविश्वास ला देता है, ये भी कमी है निर्वाचन आयोग का। भारत में चुनाव सुधारों की पहल, अब हम लोग इसमें थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि चुनाव सुधार की पहल किस तरह से है। भारत में लोकतांत्रिक प्रणाली के स्वरूप में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से आज तक व्यापक बदलाव आया है। चुनाव प्रणाली के को निष्पक्ष एवं साफ सुथरी तथा गुणात्मक दृष्टि से श्रेष्ठतर बनाने के लिए समय समय पर विभिन्न समितियों, निकायों ने अनेक सुझाव दिए हैं। इसमें निर्वाचन कानून में संशोधन हेतु संयुक्त संसदीय समिति उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर, वी एम तारकुंडे समिति उन्नीस सौ पचहत्तर, दिनेश गोस्वामी समिति उन्नीस सौ नब्बे, बोहरा समिति उन्नीस सौ तिरानबे, इंद्रजीत गुप्ता समिति उन्नीस सौ अंठानबे। यानी कि आप देख रहे हैं एक दो तीन चार पांच, ये पांच जो है आप देखिएगा, मैं बता दे रहा हूं कि सुधार के क्रम आप इसको इस तरह से आप डाटा भी लिख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर एक नोट्स बना दिया हूं, आप डायग्राम बना करके लिखिएगा तो निश्चित रूप से औरों से दो चार नंबर तो आपको ज्यादा आएगा ही दोस्त। उसके बाद देखिएगा भारत में चुनाव सुधारों के वास्तविक एवं सर्वाधिक सार्थक पहल तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश निर्वाचन आयुक्त टी एन शेषन द्वारा भारतीय निर्वाचन प्रणाली में ऐसे आमूलचूल परिवर्तन किए गए जिन्हें उनकी उत्तराधिकारियों द्वारा उत्तरोत्तर और अधिक सशक्त बनाया गया। चुनाव उत्तराधिकारियों में टी एन शेषन की पहल निम्नांकित बिंदुओं पर केंद्रित रही। मैं आप तक बता दूं कि अब तक टी एन शेषन का जो कार्यकाल रहा है वो सबसे बेहतर माना जाता है इलेक्शन कमीशन के मामले में। इलेक्शन कमीशन में भारत निर्वाचन आयोग की स्वायत्तता एवं विश्वसनीयता सुनिश्चित करना, चुनाव के दौरान चुनाव ड्यूटी में लगे अधिकारियों एवं कर्मचारियों पर भारत निर्वाचन आयोग का पूर्ण नियंत्रण, राज्यों में केंद्र के अर्ध सैन्य बलों की तैनाती एवं देखरेख में चुनाव, उसके बाद मतदान केंद्र पर बलात् कब्जा करके फर्जी मतदान को रोकना, सभी मतदाताओं को फोटोयुक्त मतदाता पहचान पत्र, ये टीएन शेषन का ही then है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि वोटर आईडी की जो है वोटर आई कार्ड ये टीएन शेषन के समय में ही ये बहुत बड़ा पहल माना जाता है। उसके बाद देखिए सभी उम्मीदवारों द्वारा चुनाव में खर्च की सीमा के भीतर ही व्यय करना तथा व्यय का ब्यौरा चुनाव आयोग को उपलब्ध कराना, चुनाव के दौरान निजी एवं सार्वजनिक संपत्तियों पर लिखे विज्ञापनों को उम्मीदवारों द्वारा अपने खर्च से साफ कराना। उसके बाद चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता को, को बहुत अच्छी तरह से लागू करना और उसमें जो है भाग लेना। टीएन शेषन के प्रयासों से चुनाव जीतने के लिए, अब देखिए टीएन शेषन के प्रयास से चुनाव जीतने के लिए क्या करना पड़ेगा, मतदाताओं को खरीदने व धमकाने डराने की प्रवृत्ति पर रोक लगी।
उसके बाद मतदान वाले दिन शराब की बिक्री एवं वितरण पर प्रतिबंध लगा। प्रचार के दौरान सत्ताधारी दल के नेताओं द्वारा सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग पर रोक लगी। धर्म, जाति, संप्रदाय के आधार पर मतदाताओं से अपील नहीं की जा सकती। चुनाव प्रचार के लिए पूजा स्थलों का प्रयोग नहीं किया जा सकता। चुनाव प्रचार के लिए बिना पूर्वानुमति के लाउड स्पीकर का प्रयोग नहीं किया जा सकता। इस प्रकार जो है टीएन सेशन ने भारत निर्वाचन आयोग की श्रेष्ठता का जो मिसाल कायम की, उसे उनके उत्तर उत्तरवर्ती मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने नौ केवल बनाए रखा, वरन उत्तरोत्तर और प्रतिभाशाली, ये सॉरी प्रभावशाली बनाया गया। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कौन सा कमी था, टीएन सेशन के द्वारा कौन सा सुधार लाया गया। आप इसको थोड़ा सा और नेट के सहायता से या जो भी आपके पास उपलब्ध साधन है उनके सहायता से इसको और मॉडरेट आप कर सकते हैं। सारा डायग्राम के माध्यम से, डायग्राम के माध्यम से आप इसे बना दीजिएगा तो निश्चित रूप से क्या होगा, आपको और से चार नंबर दो नंबर ज्यादा मिलेगा, वही सिलेक्शन का आपका कारण बनेगा, मेरिट लिस्ट उसी से बनेगा। निश्चित रूप से आप प्रयास कीजिए तो लेवल नाइन के लिए प्रयास कीजिए दोस्त। तो बस अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आप हमारे चैनल से लगातार इस तरह के वीडियो प्राप्त कर सकते हैं और अपने भविष्य को उज्जवल बना सकते हैं दोस्त। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।